नमस्कार दोस्तों, crescent education classes में आप सभी का स्वागत है, दोस्तों आज है भारती राजजी वेवस्था का part 4, आज का topic है नीती नी दे सकता तो एवं मौलिक करता विए, इस पर आधारित 20 MCQ दोस्तों आज हम discuss करेंगे, सभी प्रश्ण पूर परिक्षा में आ चुके हैं, इसलि हमारे संग जुड़ गए हैं, वीडियो को लाइक कर दें और नए है चैनल पर तो सब्सक्राइब करना ना भूले और शेयर भी कर दे अपने दोस्तों के बीच में, तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं, पहला कोशिन आज का भारती सम्विधान में राज्य के न आइलेंड से, USA से या फिर कनाड़ा से, तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, आइलेंड ठीक है, आइलेंड दोस्तों इस देश से ही हमने राज्य के नीती निसकत्त्तों को लिया है या उनका कॉंसेप्ट दोस्तों हमने आइलेंड से लिया है, ठीक है, नीती निसकत् से 51 तक नीती निदिशक्तत्तों का उलेक किया गया है चले अभी आगे प्रशन भी पढ़ेंगे फिर और चीजे भी बताते वे चले जाएंगे next question देखिए सम्विधान के अंतरगत भारती लोगतंतर के आदर्सों को हम कहां देख सकते हैं सम्विधान के अंतरगत भारती लोगतंतर के आदर्सों को हम कहां देख सकते हैं बहुत ही अच्छा प्रशन है थोड़ा सा घुमाया हुआ है भाग चार भाग एक प्रस्तावना या फिर भाग तीन तो इसका राइट अंसर क्या है दोस्तों इसका राइट अंसर है भाग चार अभी मैंने आपको बता है भाग चार किसको किसको represent करता है दोस्तों ये represent करता है नीती निजिसक तत्तों ठीक है तो नीती निजिसक तत्तों का भागचार मूल लेख किया गया है और इनको ही दोस्तों समवीधान का आदर्स बोला गया है ठीक है समवीधान का आदर्स अब लेख लेना इसको कहीं पर समवीधान का आदर् अनुछेद 38 काफी important है, अनुछेद 38 राज्य के नीतिक निज़सक्तत्तों का मूल मंत्र है, ठीक है, तो यहाँ पर कहा गया है कि राज्य एक ऐसी सामाजिक व्योस्था की स्थापना करेगा, ठीक, जो सामाजिक, आर्थिक और राजनितिक न्याय को अनुप्रमानित करेगा, तो इस टाइप से इसमें लिखा गया है, तो भारती लोक्तेंतर के अदर्सों को हम कहां देख सकते हैं, भागचार यानि कि नीतिन सक्तत्तों में देख सकते हैं, ठीक है, नेक्स्ट कोशन देखिए, थोड़ा मैं इसको जूम कर लेता हूँ, कल्यानकारी राज्य का वंद करना, सभी नागरेकों को स्वास्ते सुविधाएं प्रदान करना या फिर उप्रोक्त में से कोई नहीं, देखिए, क्या इसका राइट अंसर होगा, कल्यानकारी राज्य का दोस्तों देश्य है, अधिक्तम लोगों का अधिक्तम कल्यान सुनेश्चित करना, ठीक है, देखिए, भारती समयदान में कल्यानकारी राज्य के उद्देश्य को पूरा करने के लिए ही नीती निदेशक तत्व का प्रावधान किया गया है, भाग चार में अनुछे 36 से लेके 51, ठीक है, तो इसके माध्यम से क्या है, अधिक्तम लोगों का अधिक्तम कल्यान करने का प्रयास इसमें किया गया है, ठीक है, तो कोसिस यही है कि नीती निदेशक तत्व से क्या करना है, कल्यानकारी राज्य को स्थापित करना है, ठीक है, इसमें जैसे आता है समानकारी के लिए, समानवेतन, जैसे महिला और पूरुस को समानवेतन मिलना चाहिए, ठीक ह का जो उदेश है वो किसमे है दोस्तों कल्यानकारी राज्य का उदेश है ठीक है तो कल्यानकारी राज्य का उदेश है किस से रिलेटेड है नीती निरसक तत्तों से बहुत बार ये प्रश्म दोस्तों पूछा जा चुका है ठीक है next question है कि मौलिक करतवे का उलेग भारती समिधान के किस भाग में किया गया है fundamental duties का उलेग भारती समिधान के किस भाग में किया गया है भाग 4, भाग 3 को, भाग 4 को या फिर भाग 2 को तो क्या इसका right answer है दोस्तों? इसका right answer है भाग 4 को ठीक है, मौलिक कर्तवे का उलेक दोस्तों हमारे भाग 4 को, समिधान के भाग 4 को में किया गया है और अनुछेद है 51 को, ठीक है, तो इसमें हमारे कुल मिला के 11 मूल कर्तवे, ठीक है, 11 मूल कर्तवे, पहले क्या थे, 10 मूल कर्तवे थे, लेकिन बाद में क्या हुआ, कि 86 समिध इसको ध्यान रखेगा, तो यहां पर जो अनुछे दिकावन कौ है, उसमें शुरू में 10 मूल करतवे थे, बाद में 11 जोड़ा गया, अब इसके बारे में भी डिटेल में डिसकस करेंगे, ठीक है, तो चलिए समझ में आगा होगा भारत 4 कौ, ठीक है, अगला देखिए, निमल पालिका से कार्यपालिका का प्रिथकरण, ठीक है, हमारी मिली जूली संस्कृति की सम्रिद्ध विरासत को सरक्षित करना, बच्चों के लिए मुफ्तेवं अनिवारे सिक्षा या अस्प्रिस्यता की परंपरा को समाप्त करना, ठीक है, ध्यान पूर्वक इसको देखेगा, तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों, इसका राइट आंसर है, हमारी मिली जूली संस्कृति की संब्रिद्ध विरासत को सरक्षित करना, ठीक है, यह दोस्तों हमारा क्या है, एक मौलिक करतव है, ठीक है, बाकी दोस्तों इसमें क्या है, अलग अलग है, जैसे देखा ज बच्चों के लिए मुफ्तेवन आनिवारे सक्षा आप तो ये आप तो सिख्षा क्या दिकार में आ चुका है ठीक है तो ये सब चीजें आपकी क्या है दोस्तों ये आपकी क्या है हमारी मिली जूली संस्कृति की सम्रिद विरासत की रक्षा करना ये दोस्तों हमारा क्या है भारत में मौलिक कर्टव्य वैसे देखा जाए तो यह 45 के अंतरगत आएगा ठीक है तो यह अभी नीती देशक्तत्रों के अंतरगत आते हैं ठीक है अगला देखेंगे मूल कर्टव्य का वर्णन समीधान के किस अनुशेद में है ठीक है अभी मैंने आपको बताया था जो मू इंपॉटिंट है समीधान संसोदन हैर्ज देशनटेश में проект के इसमें पूछ है इसमें पुछा जाता है कि वह कौन सी समी थी तो यह थी सरदार सुने सिंग संपी सरदार स्वार्ण संपिया जातान किया था 1976 में और इसमें भाग 4 को के अंतरगत 51 को एड़ किया गया ठीक है तो उसमें क्या हुए थे 10 मूल कर्तवे को सामिल किया गया था बाद में क्या हुआ एक और 11 मूल कर्तवे सामिल किया गया 86 वे समीधान संसोधन 2002 में ठीक है और ये जो हमने मूल करतव्य हैं दोस्तें कहां से लिए हैं ये हमने लिए हैं सोवे संग रूस से हमने इसको लिया है ठीक है तो मौलिक करतव्य समझ में आपको आ गया होगा ठीक है अगला देखते हैं भारतिस हमिदान का कौन सा अनुछेद या निरदारित करता है कि राज्ये के नीति इंस सरे अनुछेत 37 ठीक है देखिए भारती सम्विधान का जो अनुछेत 37 है दोस्तों वो यही बताता है कि राज्ये के नीति निसक सिद्धान किसी न्याले में लागूर नहीं किया जा सकते ठीक है तो यह एक तरह से हम यह कह सकते हैं कि यह देश के सासन का बेस है ठीक है और वि अपरवर्तिन यह बनाए गए है ठीक है मतलब कि इनको किसी न्याले में आप लागू नहीं कर सकते ठीक है तो न्यायपाली का राज्ये के नीति निसक्तत्व के तहत किसी भी करतवे को निभाने के लिए विवस नहीं कर सकती यह सिंपल सा आर्टिकल 37 कहता है ठीक है तो आर सुविदा अनुसार अधा किया जा सकता है राज्ये के नीति निसक्तत्व एक ऐसा चेक है जिसे सुविदा अनुसार अधा किया जा सकता है तो इसका राइट आंसर कौन है केटी सा ठीक है केटी सा ने क्या किया था भाई कहा था कि राज्ये का जो नीति निसक्तत्तत्व है वह एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधानुसार अदा किया जाता है केटी सा कौन ते प्रोफेसर केटी सा दोस्तों it बिहार प्रांते से समिधान सभा के सदस्य चूने गए थे सलाकार सम्मीति और मौलिक अदिकार की उप सम्मीति की भी दोस्तों ये सदस्य थे तो केटी साह का नाम द्याद रखेंगे, कहा से चुनेंगे थे, भीहार प्रांते से, समीधान सभा के सदस्य थे चल से अगला देखेंगे, समाननागरिक सहीता किस राज़य में लागु है? समाननागरिक सहीता यनि की युनिफॉर्म सिविल कोड की, तो तो इसमें होता क्या uniform civil code में जैसे कि जो civil मामले होते हैं जैसे कि विवा है या तलाग का मामला चल रहा है या फिर किसी भूमी को लेके उत्रादिकार का मामला है ठीक है तो इसके संबंद में सभी धर्मों के लिए समान कानून लागू होता है बनाद सबी धर्मों में समान कानून लागू होता है तो यहाँ पर वैसे देखा जाये तो अनुछे 84 है उसमें लिखा गया है कि सबी नाग्रिकों के लिए समान सिविल सहिता का प्रावधान है ठीक है युनिफर्म सिविल कोट का प्रावदान है लेकिन निती नहीं सकता तो अब आप कोट के द्वारा जवर्दस्ति इसको नहीं करवा सकते लागू ठीक है जैसे कि मैंने आपको पहले बोला आर्टिकल 37 के द्वारा क्या क्या सकते राजी की निती सिदानत है वो किसी नियाले द विधन के किस अनुछेद में समान न्याय एवं निशुल्क विदिक साहता का प्रावदान है अनुछेद 30, अनुछेद 49 को, अनुछेद 25 या फिर 33 को तो इसका राइट अंसर क्या है इसका राइट अंसर है अनुछेद 49 को ठीक है देखिए अनुछेद 49 को क्या कहता है वो समान न्याय और निशुल्क विदिक साहिता का प्रावधान की बात करता है कि यानि कि राज जी सुनिश्चित करेगा कि जो समान न्याय मिले निशुल्क विदिक साहिता मिले मतलब कि कोई वेक्ती है अगर वो आर्थी ग्रूप से कमजोर है तो उनके लिए निश्वर कर विदिक सायता की व्यवस्ता की जाए, ठीक है, वैसे दोगा जाए तो यह जो निर्योग्य व्यक्ति आइडिक से कमज़ोर गहाता इसको भी 42 में समीदान संसोदन 1976 दरा एड किया गया था, ठीक है, तो 49 को भी इंपॉरमें तो राज्य सुनिष्चित करता है कि कानूनी समान न्याय मिले और निशुलक विदिक साहिता का भी प्रावदान हो उन व्यक्तियों को जिनको मतलब वो आर्थिक रूप से कमजोर है या फिर निर्योग्य है या डिसेबल्ड है इसके बाद आगे बढ़ेंगे भारती समिधान के किस अनुछेद में राज्य को ग्राम पंचायतों के गठन का नर्देश दिया गया है बड़ा इंपोर्टेंट है और बहुत बार पूछा जा चुका है तो आर्टिकल 40 अनुछेद 40 दोस्ते भारती समिधान के अनुछेद में ग्राम पंचायतों के गठन से संबन देते ह ठीक है तो इसके अंतरगत क्या होता है कि जो ग्राम पंचायतों का जो गठन है उसका कदम कौन है उसके लिए आवश्यक कारवाई कौन करेगा वो करेगा राज्य ठीक है तो तो राज्य दोस्तों क्या होता है ग्राम पंचायतों के गठन के प्रावधान से संबन देते है और उनको देखा जाए तो स्वायत सासक के रूप में एक तरह से वो उनको डिवलप करेगा, ठीक है? तो राज्य को ग्राम पंचायत का गठिन का निर्देश दिया गया है अनुचे 40 में, ठीक है? अगला देखेंगे, कारे पालिका से न्याय पालिका के पृतकरण का सिद्ध सविधान के किस भाग में वर्णित है? तो ये है राज्य के नीती निसक्त तत्त्तों में, ठीक है? तो राज्य के नीती निसक्त तत्त्तों में जो आर्टिकल 50 है, इसमें क्या है? कि राज्य लोग सेवाय में जुन्याय पालिका और कारे पालिका, ये दोनों क्या होंगे? आपस में एक दूसरे से separate होंगे, ठीक हो गया, अगला प्रशन देखिए, नीटी निशक सिध्धान्तों में कौन सा सिध्धान्त गांधिवाद विचारदारा पर आधारित नहीं है, ठीक है, देखिए, ग्राम पंचायतों का संगठन, मतलब कि कुछ हमारे नीटी निशक इसके बाद है, उसमें गांधिवादी विचारदार हैं, ठीक है, तो आपको बताने हैं कि इन में से कौन सा नहीं है, ठीक, तो ग्राम पंचायतों का संगठन है, इसके बाद है, चौदा वर्स तक के सभी बच्चों के लिए अनिवार एवन निसूल को शिक्षा, ठीक है, इसके बाद देखे, आसदी उपियों के अतरिक सभी नसीले पतारतों के सेवन पर परतिवन, कमजोर तथा पिछडे वर्गों के विकास के लिए कारे करना, ठीक, तो इसका राइट अंसर क्या है, इसका राइट अंसर है, बी वाला, चौदा वर्स तक के सभी बच्चों के तो ये अनिवार और्रिक सिक्षा, जोसते, इस गांधी वाली विचारतारापर आधरित नहीं है, गांधी वाली विचारतारापर आधरित कों सा हे? कि आप ग्राम पंचयतों का गतान करिये बीचन होप इसके अलावा जैसे आप अनुसूचितары जाती या कम फिछडे यह गांदीवादी सिधान्तों से रिलेटेटे नह Bush है तो यह किसमा आता है 46 में आता है छीक है इसी तरह से ओसदी उप्योग के अतरक सबी नसीले-पदार्तों के सेवन का परतिमन टीक है तो यह तो किस आता हैjay 47 में आता ह। यह वाल आपका क्या हो गया 46 हो गया ऐसी आपका क्या होता है कि ग्रामिट शेत्रों में कुटी रुध्योग का प्रोथसाहन देना यह 43 में आता है तो यह सभी आर्टिकल के हैं दोस्तों किसे रिलेटेड है यह है गांधिवादी विचारदारा से तो 40, 43, 47, 46 यह दोस्तों कि से रिलेटेड है जबकी 14 वर्ष तक के सभी बच्चो के लिए निवारे गिसंख्ष अधिक आपका गांधिवादी विचारदारा से नहीं है आर्टिकल 45 में है ठीक है तो यह समझडी लिए का अगला देखिंगे निलेख्यछ सच्धूस्तों में कौंसा सच्धान उ उदारवादी एक है गांधी वादी एक है उदारवादी ठीक देखिए नियाएपालिका का कारेपालिका से प्रतकरण समस्ते देश के लिए एक समन सिविल सहीता प्रदान करना कलात्मक तथा एतियासिक मेहतों के समार्गों का स्रेक्षन प्रदान करना या उपरोक्त में से क आप न्याय पालिका को कारेपालिका से प्रिथक करो ठीक है इसके अलावा जैसे मैंने बोला कि युनिफॉर्म सिविल कोड समस्त देश के लिए एक समान सिविल साहिंता यानि की चावालिस्वा ठीक है इसके बाद कलात्मक तता एतियासिक महतों के समारकों का सरक्षन करना य नाइन में आता है तो 50, 44, 49 ये दोस्तों किसमें आता है उदारवादी विचारधारा से प्रेरिथ हैं नेक्स क्वेशन देखेंगे चली इसको थोड़ा सा छोटा कर लेगते हैं नेक्स क्वेशन देखें निमलिखित नीती इंसक्ततों के सिध्धानतों में कौन सा सिध्ध ठीक है जिससे कि भाई क्या हो सके लोग कल्यानकारी राज्य का स्थापना हो सके ठीक है तो इस सभी को जीवन निर्वा के उप्युक्त साधन प्रदान करना बिल्कुल ए वाला भी करेक्ट है संपति तथा उतपादन के साधनों का कुछ लोगों में संक्रिदन को रोकना त हम देखते हैं कि हमारे देश में Chuck किंधरित हो रbung है कि तो रोकना है ठीक है सभी का करना है सब का विकास करना है मतलब कि जो हमारा जो धन है उसका कवित्रण इस तरह से कि गरीबों पर भी धन पहुंच सके या संपति उनके पास भी पहुंचे के प्रोडेक्शन भी पहुंचे के तो ये भी क्या है दोस्तों एक तरह से लोग कल ल्यानिकारी राज्ये का आप देख सकते हैं कि सिद्धान थे ठीक है इस तरह से क्यारे की न्याय संगत और मानवचित दसाओं तथा प्रसूती सायता का प्रावधान तो ये भी दोस्तों किसके अंतरगात आता है ये भी आपका समाजवदी विचारधारा के अंतरगात आता है ठीक है यानिकि सामाजिक और आर्थिक में दोनों को सुनिश्चित करना है ठीक है ये आता है आर्टिकल नंबर 42 मे ठीक है कारी की निया संगत और मानवची दसाओ तथा प्रसुती सायदा का प्रावधान तो देखा जाए तो उप्रोप सभी राइट है ठीक है अगला देखिए मौलिक कर्तव्यों का समुच्य सदेव अंग होता है मौलिक करतवे का जो समुच्य है यानि कि मौलिक करतवे हमारे कितने हैं दूस्तों 11, तो इनका जो सेट है किसका पार्थenser है एकात्मक समीधान का, लोकतांतरिक समीधान का समाजवदी समीधान का यह फिर संग्य समीधान का जो क्या इसकारी ni Correct answer है समाजवादी समिधान का ठीक है देखिए जो समाजवादी देश है उन्होंने क्या किया अपने नागरेकों को मुल अधिकार और जो मूल कर्तव्य उन लोनों को एक समान महत्तो दिया है ठीक है लेकिन जैसे कुछ लोगतान्त्रिक देश है जिसे कि अमेरिका है, फ्रैंस है, कनाड़ा है, जर्मनी है, ठीक है, तो वहाँ पर मौलिक कर्तव्यों को मूल समीधान में परिभासित नहीं किया गया है, ठीक है, तो लोकतांतरिक देसों में जिसे केवल जापान है, वहीं पर इस समीधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य का समावेशन किया गया है ठीक है तो जो मौलिक कर्तवियों का समुच्य है वो हमेसा क्या होता है दोस्तों इस समाजवादी देशों का ही या समाजवादी समीधान का ही प्रमुक अंग होता है ठीक है तो ध्यान रखना है कि जो समाजवादी देश हैं वहाँ पर क्या है कि अपने समीधान में परिवासित नहीं कर या नहीं कि मौलिक करतव्य को जगा नहीं दिये तो ये चीज आप क्लियर ली हो जाएगे अपको ठीक है इसके बाद देखिए भारत के परतेक नागरिक का ये करतव्य होगा कि वह प्राकर्तिक परियावन का सरक्षन हैं सुधार करे तो ये किसके अंदर कहता है दोस्तों ये है 48 कौ अनुचेद 48 कौ में दोस्तों वर्नित है परियावन का सरक्षन एवं सम्मर्दन ठीक है वन और वन्ने जीवों के आपको क्या करना है रक्षा करना है या उनका प्रियास करना है तो अनुचेद 48 कौ यही कहता है ठीक है इसक निमने में से कौन सा एक विषय है वह है जिसे समिधान में भारती नागरिकों के मूल करतेवों की सूची में सामिल किया गया है ठीक है थोड़ा सा यहां पर थोड़ा मेरे को लगता है कि थोड़ा टाइपिंग में से निमने में से कौन सा एक विषय है अच्छा ठीक है जिसे समीधान में भारती नगरिकों के मूल करतेवों की सूची में सामिल किया गया है देखे धर्न निर्पेक्षता का व्यावार करना, विज्ञानिक स्वभाव, मानववाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार आदी की भावना विक्सित करना, सरकार को सभी करों का नियमित और साइडन से भुकतान करना, अपने करतेवे के निस्पादन कर रहे हैं, किसी लोग सेवक पर आकर्मन ना करना तो क्या इसका राइट अंसर है दोस्तों? इसका राइट अंसर है, जो मूल करतवे के सूची में सामिल किया गया है दोस्तों वो ये है कि आप विज्ञानिक स्वभाव, मानववाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार आदी की भावना को विक्सित करना है, ठीक है? आप ज तथा सुधार आदी की भावना को आपने क्या करना है? विक्सित करना है, यानि कि आपने विज्ञानिक दिष्टिकोंड को विक्सित करना है, मानववाद को, ज्ञान अर्जन को, सुधार की भावना को आपने विक्सित करना है, ये 51 कौ में दिया गया है, मूल करतवियों म से एक है ठीक है अगला देखेंगे भारती सम्विधान के अनुछे 41 किसे संब्दित है ठीक है अनुछे 41 के इंद्र सरकार, राजी के नीती निश्वत द्दान, राजी सरकार या फिर भारती नागरिकों के मौलिक दिगार तो यह कोशन तो सिंपल हो गया तो अभी आप जानत के अनुसार रोजगार और सिक्षा प्रदान करने की कृपा मतलब करेगा या कोशिस करेगा प्रयास करेगा ठीक है तो यह आप ध्यान रखिए कि सीधी बात है जो अनुछेद 41 है वो अपने नागरिकों को उनकी योग गिता के अनुसार रोजगार वो सिक्षा उपलब्द कर प्रयास करेगा ठीक है यह सारजनिक सायता भी परदान कर सकता है ठीक है जिसे की आपने देखा होगा मन रेगा ठीक है मात्मा गांधी राष्ट्य ग्रामेंड रोजगार गारिंटी अधिनियम मन रेगा ठीक है तो यह किसमें है दोस्तों यह आपका 41 अनुछेद के रोजगार का दीकार है तो जैसी योग गयता है उसके अनुछार राज्य कोसिस करेगा जितने भी उसके संसादन है जितना भी संसादन है उसके अकॉर्डिंड वो कोसिस करेगा कि अपने सभी नागरिकों को रोजगार वो सिक्षा उपलब्द करा सके ठीक है चली आगे भारती सम्मिधान के अनुछे 43 कव में वर्नित उद्योगों के प्रभंदन में स्रमिकों की भागीदारी किस से संबंदिते हैं तो किस से संबंदिते ही राज्य के नीति इंस्क्तत्पों के नुसार है तो इसमें क्या करना है अनुछे 43 कव में जो हमारे उद्योग है उनके प्रभंदन में भागीदारी सुनिष्चित कोन करेगा वो राज्य करेगा तिक है या फिर आप ऐसा भी कह सकते हैं कि जो राज्य के किसी उध्योग में अगर लगे हुए या राज्य के किसी उध्योग में काम करने वाले जो करमकार हैं या किसी उपकरम में अगर कोई लगे हैं किसी संगठन के प्रबंदन में कोई करमकार हैं तो उनके भाग लेने के लिए स 1976 द्वारा एड़ किया गया है ठीक तो भारत्य संविधान के अनुछेद 43 कवम में क्या है कि भाई जो हमारे उध्योग या फिर हमारे उक्रम या संगठनों के परबंदन में स्रमिकों की जो भागिदारी है वो राज्य सुनिश्चित करेगा उसके लिए प्रयास उठाएगा तो ये किसमे वर्णित है दोस्तों ये अनुछेद 43 कवम में वर्णित है बैलिस्वा संविधान संसोत अधिनियम 1976 के द्वारे इसको एड़ किया गया तो दोस्तों आज के लिए इतना ही 20 कोशन आपको अच्छे लगे होंगे देखे पीसेस में इसी तरह के कोशन आएंगे I hope कि आपको काफी लाब मिलेगा इस वीडियो को देखने के बाद और जनरली आपको लाब मिलेगा अब मैं कल के लिए आपको एक टॉपिक दे रहा हूं इसका टॉपिक का नाम है राश्पती एवं उपराश्पती इसके बारे में दोस्तों आप पढ़े के लाएंगे इस पराधारी दोस्तों हम आपको questions करवाएंगे, quiz करवाएंगे तो अखल आप इसको पढ़े के आईएगा राश्पती एवं उपराश्पती मिलते हैं अगली वीडियो में, till then take care and good bye.